आप साप करते रहोगे और लोग कच्रा करते रहेंगे अरे कुछ नहीं होगा इस देश का हाँ हो सकता है बस थोड़ी और सफाई करने पड़ेगी कैसे यह अपका खताया किसका है किसी भारत में भीजा है भारत हमारा गाव में तो कोई भारत है नहीं मैं किसी भारत को नहीं जानती पड़लुक शायद कोई पहचान वाला हूँ किसी का मत करना कुछ कुछ नहीं बन सकते था सदर प्रणा चायद आप मुझे पैचानते नहीं हो पर मैं आपको जानता हूँ बहुत करीब से कई बार कई जगा ओपर हम मिल भी चुके और हर मुलाकात एक याद बन दी गए याद है जब वह हमिश्रा की बीवी जब कोई से गुडा फेक रही थी तब आपी ने तो उसे डटा था कांधी चौराय के सामने वाली दिवार पर जब आपी थूख रहा था तब आप ही ने तो रोखा था किसी दूसरे ने फेका हुआ कच्रा जब आपने उठा कर कच्रे के डिब्बे में डाला था ना तब मुझे बड़ा गर्ब महसूस हुआ था कि आज का नौजवान भी मेरी इतनी कदर करता है आपके बहुत हैसा में मुझ पर नहीं तो बला कौन सो च्टा इन चोटी चोटी बातों के बारे में मैं शुक्र गुजारू आपका मेरी इतनी इज़द करने के लिए मैं शुक्र गुजार हूँ मेरी तरक्की के खातिर आपके इस छोटे कदम के लिए मैं शुक्र गुजारू मुझे महान बनाने के लिए आपका पी ये भारत सच्बत बदो मौन दा मतलब मुझे नहीं लगता कि इतनी आसानी से मुभरक मोन दादा अपना दिन साब हो रहा है हाँ पर आओ रे धरत देना बाकी है अब कौन है ये आपका ख़त आया है किसी भारत में वेजा है जापका ख़त आपका ख़ता आपका किसी भारत में वेजा है जो नहीं बनात